हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल SPG Talks पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको अपना SSC CGL 2019 का descriptive copy दिखाऊंगा और आपको कुछ टिप्स भी दूंगा ताकि आप descriptive exam में थोड़ा अच्छा स्कोर कर पाओ। ठीक है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा भी हेल्पफुल लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने इस एग्ज़ाम में 70 मार्क्स स्कोर करा है, ये मुझे भी नहीं एक्सपेक्टेड था। मैं सोच के चल रहा था कि 50 मार्क्स या 55 मार्क्स मिल जाए तो बहुत है, बट मैंने मुझे 70 मार्क्स मिले। मतलब इसका कहने का यही मतलब है कि एग्ज़ाम जो है बहुत ही ज़्यादा लक बेस्ड है, इसमें लक बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है। अगर आप सोच के चल रहे हो कि मुझे 60 प्लस स्कोर करना है तो ज़रूरी नहीं कि आपको 60 प्लस स्कोर हो जाए, हो सके तो आपको 70 प्लस भी स्कोर हो सकता है, नहीं तो आप थर्टी, थर्टी नहीं मतलब कि फोर्टी, फोर्टी फाइव भी आपको स्कोर मिल सकता है। इसलिए आप फिक्स लेके मत चलिए कि मुझे इतना मार्क्स मिल ही जाएगा। ठीक है, बस आप अपना बेस्ट दीजिएगा, ये क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा लक मैटर करता है। और ये भी नहीं है कि सिर्फ लक ही मैटर करता है, क्योंकि ऑन एन एवरेज सबको मार्क्स मिल ही जाते हैं, मतलब 55 से 65 के बीच में ही मैक्सिमम लोगों का मैं मार्क्स सुनता हूँ लोगों से। इसलिए अब ज़्यादा डरने की बात नहीं है, 55 से 65 के बीच ही मार्क्स आते हैं। किन्हीं किन्हीं का होता है कि थोड़ा किस्मत ख़राब होता है तो उनको कुछ ज़्यादा ही कम आता है, और मेरे जैसे लोग <laughs> जो 50 पचपन एक्सपेक्ट करते हैं 70 आता है, मतलब लक मैटर करता है। इसलिए आप थोड़ा सा पहले से प्री डिसाइडेड रहे कि इसमें आपको कुछ भी मार्क्स मिल सकता है। ठीक है, और ऐसा भी नहीं है कि आप लक बेस्ड है तो आप कुछ पढ़ के ना जाओ, आप पढ़ के जरूर जाइएगा। आप कुछ स्टैटिक्स टॉपिक जैसे कि pollution, women empowerment, privatisation, online education, ये सब पे कुछ पढ़ के जाइएगा टॉपिक, ताकि आपको हर एक टॉपिक का कुछ कुछ आइडिया रहे, ताकि आप एग्ज़ाम में जाओ तो आप कुछ लिख पाओ। ये नहीं कि कुछ नया टॉपिक आया तो आपका दिमाग ब्लैंक हो जाए, आपने जो पढ़ रखा होगा आप इधर उधर से मिला जुला कर लिख के कुछ ना कुछ आ जाओगे। इसलिए आप कुछ टॉपिक्स पढ़ के जरूर जाइएगा और एग्ज़ाम को थोड़ा सीरियसली भी लीजिएगा, क्योंकि इस एग्ज़ाम का मार्क्स बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अगर मेरे ही अगर 50-55 मार्क्स आए होते ना तो मुझे शायद 2400 या 2800 ग्रेड पे मिलता है, लेकिन 70 मार्क्स आ गया तो मैं शायद 200 ग्रेड पे तक भी जा सकता हूँ। तो इसलिए इस एग्ज़ाम का मार्क्स बहुत मैटर करता है। आपका 20 मार्क्स भी आपको 2800 ग्रेड पे से लेकर 4600 ग्रेड पे तक आपको पहुँचा सकता है। इसलिए आप इसको सीरियसली दीजिएगा, अपना बेस्ट दीजिएगा। ठीक है, बात करें आप जब एग्ज़ाम देने जाइएगा ना तो आपको ऐसा हो सकता है कि आपको रूम में घड़ी ना हो, दीवार घड़ी जो होता है, अब मतलब कि अब घड़ी अलाउ नहीं होता अंदर, जो आप हाथ में पहन के जाते हो एनालॉग वॉच, वो अब अलाउ नहीं है, अलाउ नहीं करते हैं लोग, तो मतलब वहाँ के मतलब बंद हो गया है। तो इसलिए आप अगर आपके रूम में मतलब दीवार घड़ी ना हो तो आप रिक्वेस्ट कीजिएगा वहाँ के इन्विजिलेटर से कि आप एक घड़ी लगवा दें, क्योंकि अगर आपको टाइम का पता नहीं चलेगा तो फिर आप पेपर को अच्छे से दे नहीं पाओगे। आप बार बार कितने इन्विजिलेटर से पूछोगे, इसलिए उन्हें रिक्वेस्ट कीजिएगा प्लीज़ आप एक घड़ी लगवा दीजिए। तो ये सब बातें। और जब आपको बुकलेट मिलेगा ना तो बुकलेट पर आप ध्यान दीजिएगा कि आपको ये जो रोल नंबर, अपना नाम, अपना सिग्नेचर मतलब अपना थंब और ये लैंग्वेज, लैंग्वेज जरूर सेलेक्ट कीजिएगा। इन चारों में से किसी चीज़ को भी स्किप मत कीजिएगा। अगर कुछ भी छूट जाता है गलती से तो आपका कॉपी ही चेक नहीं होगा, मतलब आपको जीरो मार्क्स अवार्ड कर दिया जाएगा। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि आप roll number, signature, left hand thumb impression और लैंग्वेज जरूर सिलेक्ट कीजिएगा। ठीक है, उसके बाद बात करें कुछ जैसे कि आप जब ऐसे लिखो तो आप थोड़ा सा कोशिश कीजिए क्लियर लिखिए, ताकि आपको हर एक वर्ड जो, जो है क्लियरली पता चले कि आपने क्या लिखा है। मतलब एग्जामिनर को एफर्ट ना लगाना पड़े कि आपने क्या लिखा है, एक बार वो फ्लुएंटली पढ़ पाए आपके ऐसे को, थोड़ा सा क्लियर लिखेगा। और ज़्यादा कट भी मतलब कि अवॉइड कीजिएगा कि ज़्यादा कट ना करो, कट करते भी हो तो आप सिंगल एक कट कीजिएगा, ठीक है। और कुछ भी आप लिखो तो एक बार सोच लो कि मैं ये लिखने जा रहा हूँ, क्योंकि अगर आप एक बार लिख दोगे ना और उसके बाद फिर आप उसको वापस चेंज नहीं कर सकते हो, क्योंकि एक बार लिख दिया फिर आपने सोचा कि यार इससे अच्छा तो मैं ऐसे लिखता तो ज़्यादा अच्छा रहता, तो इसलिए आप एक बार सोच लेना कि वो क्या लिखना है, उसके बाद ही आप लिखिएगा, ठीक है। और जब आप टॉपिक देखो फर्स्ट टाइम तो आप सबसे पहले पाँच मिनट सोचना, तुरंत ये नहीं कि टॉपिक देखकर लिखना स्टार्ट नहीं, पाँच मिनट सोचना कि इसको लेकर मैं क्या क्या जानता हूँ, आप एक दिमाग में फ्लो बनाना है, आपको एक फ्लो में लिखना है, आपको इंट्रोडक्शन लिखना है, फिर उस चीज़ को लेकर कुछ लिखना है, उसका एडवांटेज डिसएडवांटेज, मतलब कि आपको फिर कंक्लूजन एक फ्लो में लिखना है, नहीं कि आप इस चीज़ पर डिस्कस करें अचानक सब दूसरे दूसरे मतलब कि पॉइंट पे चले गए, ऐसा नहीं करना, आपको एक फ्लो में लिखना है कि एग्जामिनर जो कॉपी चेक करे तो उसको लगे कि थोड़ा सा अटपटा ना लगे, पढ़ते चले जाए और उसको मतलब कि वो फील होते जाए कि आपने क्या लिखा है, ठीक है। आपको पैरा भी चेंज करना है, जब इंट्रोडक्शन लिख लिया आप, जब उसके फिर पैरा चेंज कीजिए, पैरा चेंज करके आपको लिखना है। और अगर आप लास्ट में कंक्लूजन में कोट वगैरह लिख सकते हो तो थोड़ा ज़्यादा आपका मतलब ऐसे को इम्प्रूव कर देगा। अगर आप कुछ डाटा यूज़ करते हो, जैसे कि अगर वुमेन एम्पावरमेंट पे अगर आपका लेटर आया, ऐसे आया, और आप जैसे कि उसमें बताते हैं कि जेंडर के इंडेक्स में इंडिया का रैंक कितना है, उस तो इस तरह से आपका थोड़ा सा ऐसे इम्प्रूव हो जाता है। इसलिए आप कुछ कुछ इंडेक्सेस या कुछ कुछ कोड्स या कुछ डाटा वो सब आप थोड़ा पढ़ के जाइएगा, ठीक है। आपको थोड़ा सा इस एफर्ट लगाना है इसमें, ये नहीं कि आप इसको इग्नोर करके चलो। और आप कम से कम पंद्रह बीस टॉपिक तो आप जरूर पढ़ के जाइएगा, स्टैटिक टॉपिक्स और कुछ गवर्नमेंट स्कीम्स अगर नया लॉन्च हुए हैं वो सब, ये सब जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। आपको एक फ्लो में लिखना है और इंट्रोडक्शन आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लिखना है। इंट्रोडक्शन आप जितना अट्रैक्टिव लिखोगे, जितना बढ़िया लिखोगे ना, आपका एग्जामिनर का जो हर एग्जामिनर जो होता है ना इंट्रोडक्शन जरूर पढ़ता है कंक्लूजन, इसलिए आपको इंट्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़िया लिखना है। चलिए बस इतना ही सजेशन था जो मुझे आपको देने थे। और बात करें मेरी, तो मैं, मैं कौन कौन सा ऐसे पढ़ के जाऊँगा, तो मैं पोल्यूशन, कोविड नाइन्टीन, आत्मनिर्भर भारत जो कि वोकल फॉर लोकल दोनों सेम है, drug abuse, advantages and disadvantages online education, addiction to online games, privatisation, problems of unemployment, women empowerment, social media, digital India, national education policy, motor vehicle act और कुछ कुछ मैं ऐड करूँगा। ऐसे मैंने पढ़ रखा है ये सी एच एस एल को लेके, और मैं कुछ कुछ ऐड करूँगा इसमें, ये सब मतलब मैं पढ़ के जरूर जाऊँगा। आपको स्टेटिक कुछ पढ़ के जाना ही जाना है, ठीक है। लेकिन फिर भी ऐसा नहीं है कि आप जो पढ़ के जाए वही है, क्योंकि देखिए सी एच एस एल में एकदम अनएक्सपेक्टेड आ गया advantages of living in a metro city, advantage and disadvantage, इसलिए आप अनएक्सपेक्टेड आ गया, नहीं आप कुछ पढ़ के जाओ तो आपके दिमाग में रहेगा कंटेंट, इसलिए आप पढ़ के जरूर जाइएगा, ठीक है। तो चलिए आपको मैं आप अपना कॉपी दिखाता हूँ, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता है कि 2019 के डिस्क्रिप्टिव में importance of environmental impact assessment in India इस टॉपिक पे ऐसे आया हुआ था, मतलब भारत में पर्यावरण के प्रभाव के आकलन का महत्व, मतलब कि जो इम्पैक्ट इन्वायरमेंट पे इम्पैक्ट हो रहा है उसका असेसमेंट का, मतलब उसका जो हम लोग असेसमेंट करें उसका क्या इंपॉर्टेंस, इस चीज़ को लेकर लिखना था। मतलब मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट्स जो है सिर्फ इन्वायरमेंट पे लिख के आए थे, उनमें से मैं भी था, मैंने भी इस मतलब कि impact assessment, environmental impact assessment को लेकर ज़्यादा कुछ लिखा नहीं, बस हल्का फुल्का मैंने इसमें ऐड किया। लेकिन फिर भी बोला ना, ये थोड़ा लक बेस्ड होता है तो मुझे थोड़ा अच्छा मार्क्स मिले क्योंकि मैंने एक फ्लो मेंटेन रखा था। तो जैसे कि इंट्रोडक्शन आपको मैं दिखाता हूँ, ये इंट्रोडक्शन भी मैंने कहीं पढ़ रखा था, उसी को मैंने लिखा है, इसलिए मैंने आपको बोला था कि इंट्रोडक्शन बहुत ज़रूरी है, इसलिए आप कुछ कुछ तैयार करके जरूर जाइएगा। तो जैसे, तो जैसे कि मैंने लिखा है कि today we have polluted our environment to such a high extent that it seems we are living on a dying planet. मतलब कि हम लोगों ने इस हद तक अपने एनवायरनमेंट को पोल्यूट कर दिया कि ऐसा लगता है कि जैसे हम लोग किसी मरते हुए प्लेनेट पर आ रहे हैं। We need to protect our environment for our future generation. हमें अपने एनवायरनमेंट को बचाना है ताकि फ्यूचर भविष्य के पीढ़ियों के लिए। So we need an assessment of impact of human activities on the environment. तो इसी चीज़ के लिए हमको एक असेसमेंट की ज़रूरत है कि कितना ह्यूमन एक्टिविटीज़ का एनवायरनमेंट पर इम्पैक्ट हो रहा है, उस असेसमेंट का ज़रूरत है, ठीक है। तो फिर मैंने पैरा चेंज किया, फिर मैंने पोल्यूशन का जिक्र किया कि पोल्यूशन कैसे हो रहा है। जैसे मैंने बताया कि सब लोगों ने पोल्यूशन पहले लिख दिया था, उसमें इसलिए मैंने ये भी लिखा दिया, कोई दिमाग ही काम नहीं करता, फिर मैंने यही लिख दिया there are many causes of environment pollution like air pollution caused by emission of harmful gases from vehicle and industries, burning of fossil fuels, forest fire etcetera, water pollution caused by industrial effluents, discharge in river etcetera. मतलब कि मैंने बेसिकली बताया कि एयर मतलब कि एनवायरनमेंट को जो पोल्यूशन और एयर पोल्यूशन वो मतलब कि हार्मफुल गैसेज जो गाड़ियाँ से निकलती है, इंडस्ट्री से निकलती है, उनके कारण हो रहा है। जो हम लोग फॉसिल फ्यूल्स जलाते हैं उनके कारण हो रहा है, फॉरेस्ट में जो आग लगती है उसके कारण हो रहा है, और वाटर पोल्यूशन जो इंडस्ट्री से अपना जो गंदा होता है वो डंप कर देते हैं रिवर्स में, उसके कारण से हो रहा है। फिर rapid population growth also affects environment badly. ये मैंने ओवर पॉपुलेशन का कुछ ऐसे पढ़ा था, उससे मैंने ये निकाल के यहाँ लिखा कि रैपिड पॉपुलेशन ग्रोथ जो है वो भी इन्वायरमेंट को बहुत बैडली अफेक्ट कर रहा है। क्यों? क्योंकि हमारे पास इन्वायरमेंट जो उसके पास लिमिटेड रिसोर्सेस है, लिमिटेड में कोयला है, लिमिटेड में गैस है, तो उसके लिए आपको लिम-, आप लिमिटेड पॉपुलेशन को ही सर्व कर सकते हो। अगर पॉपुलेशन बढ़ेगा तो उतना उस हिसाब से नहीं है एनवायरनमेंट में रिसोर्सेज, इसलिए वो भी रैपिड पॉपुलेशन ग्रोथ भी इन्वायरमेंट को बहुत ज़्यादा बैडली अफेक्ट करता है, ठीक है। If you want to keep, फिर मैंने पारा चेंज किया कि हमको क्यों असेसमेंट की ज़रूरत है। If you want to keep our environment safe then environmental impact assessment becomes important. तो फिर मैंने इसलिए बताया कि अगर आपको इन्वायरमेंट सेफ रखना है तो आपको इन्वायरमेंट का इम्पैक्ट का असेसमेंट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। We need to assess the air pollution so that government can restrict industries to cause less air pollution. मतलब कि हमको असेस करना पड़ेगा कि एयर पोल्यूशन कितना हो रहा है, ताकि जो गवर्नमेंट है इंडस्ट्रीज पर रोक लगा सकेगा, आपको इस, इस मेजर्स को फॉलो करना, आपको मतलब अपने पोल्यूशन कम करना उस हिसाब से। फिर we need to assess the level of water pollution so that government can issue guidelines to the industries that are discharging their wastes in the river. मतलब कि वाटर पोल्यूशन को भी हमको असेस करना है कि किस हद तक पोल्यूशन हुआ है, ताकि इंडस्ट्रीज़ को वो गाइडलाइन इशू कर सके कि आपको ऐसे ऐसे मतलब कि मेजर्स लेना ताकि आप कम मतलब कि पोल्यूशन वाटर को। फिर उसी फिर उसी असेसमेंट रिपोर्ट के हिसाब से गवर्नमेंट रिसाइकलिंग सेंटर्स इस्टेब्लिश करेगी कि हाँ इतना पोल्यूशन है तो इतने रिसाइकलिंग सेंटर्स की ज़रूरत पड़ेगी। उस असेसमेंट से ही हमें पता चलेगा। बस मैंने इतना ही लिखा, मतलब इसी पैराग्राफ में मैंने थोड़ा सा जिक्र किया है एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट का थोड़ा बहुत, वो भी मुझे लगता है कि मैंने जेन्युइन जिक्र नहीं किया, लेकिन फिर भी मैंने किया तो एक फ्लो में लिखा है, फिर उसके बाद मैंने कंक्लूजन लिखा है। We need to assess the every impact of human activities created in environment, मतलब कि हर एक उस एक्टिविटीज़ का एसेस करना होगा जो कि इन्वायरमेंट पे इन्वायरमेंट पे एक बैड इम्पैक्ट डालता है। So that according to assessment report government can take some actions to curb the impact of human activities, ताकि सरकार उन्हीं असेसमेंट रिपोर्ट के हिसाब से आकलन लगा कर सके कि किन किन मतलब कि क्या क्या एक्शन हमें लेना चाहिए ताकि हम इस इम्पैक्ट को रोक सकें। Government has taken several initiatives to keep our environment safe like Swachh Bharat Abhiyan, Ujjwala Yojana, Jal Shakti Abhiyan etcetera. मतलब गवर्नमेंट ने भी कुछ स्कीम्स लॉन्च किया ताकि पॉल्यूशन को रोका जा सके, जैसे कि स्वच्छ भारत अभियान हो गया, उज्ज्वला योजना हो गया, जल शक्ति अभियान हो गया। मतलब our commitment and efforts are also required to keep our environment safe. ये भी मैंने कहीं पढ़ रखा था, इसलिए मैंने इतना अच्छा लिख पाया ना, तो इतना क्लिक कहाँ करेगा एग्जाम के प्रेशर में, इसलिए इस ऐसे पढ़ के जाने में बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। तो हमारा कमिटमेंट और एफर्ट चाहिए ताकि हम इन्वायरमेंट को सेफ रख सकें। By keeping our environment safe we need we are living a good place to live for future generation. यहाँ जैसे कि मैंने दो कट कर दिया है तो वो सिंगल कट करना है, मैंने दो कट किया है लेकिन सिंगल ही कट करना है। देखिए इतना नर्वसनेस नर्वस था मैं कि एफ फोर के जगह पे मैं एफ ओ यू आर फोर लिख दिया था, इसलिए आपको थोड़ा काम होकर एग्जाम देना, ज़्यादा लोड नहीं लेना है, ठीक है। तो मैं मतलब बेसिकली कंक्लूजन में यही लिखा है कि अगर हम लोग एनवायरनमेंट को सेफ रखते हैं तो हम लोग एक अच्छा जगह छोड़ के जा रहे हैं अपने भविष्य की पीढ़ियों के जीने के लिए, ठीक है। Save the environment for better tomorrow. मैंने मुझे कोट याद नहीं था कुछ, लेकिन फिर भी मैंने ट्राई करा कि एक अच्छा कोट लिख सकूँ, तो मैंने लिख दिया save the environment for better tomorrow. अगर हम लोग एनवायरनमेंट को सेफ रखते हैं अपने भविष्य के लिए सेफ रखने की ज़रूरत है, ठीक है। तो बस मैंने इतना ही ऐसे लिखा था, ऐसे पैंतीस नंबर मिल गया। और जैसा ऐसा आपका मार्क्स मार्क्स आपका रहता है ना, उसी तरह से आपको प्रेसी या लेटर में ही मार्क्स मिलता है। इसलिए आप ऐसे में जितना अच्छा स्कोर करोगे तो आपको चांसेस है कि आप उतना अच्छा ओवरऑल स्कोर करो, ठीक है। उसके बाद फिर प्रेसी, और उसके बाद जो प्रेसी लेटर होता है उसमें ज़्यादा टेंशन नहीं होता है, उसमें लड़के सारे अच्छे कर लेते हैं और उसमें वो पंद्रह मिनट मैक्सिमम हो जाता है, आप पैंतालीस मिनट तक आप दे सकते हो आप ऐसे में। इसलिए आपको एकदम सोच सोच के अच्छे से लिखना है, अच्छे सेंटेंसेस का यूज़ करना है, ठीक है। बात करें फिर दूसरा एक प्रेसी आया हुआ था नर्वसनेस और ओवर कॉन्फिडेंस पे। तो you are likely to be nervous at the prospect, आप पूरा पढ़ लीजिएगा, मैं धीरे धीरे स्क्रॉल कर देता हूँ, ठीक है। ये नर्वसनेस और ओवर कॉन्फिडेंस पे एक पूरा ऐसे था, इसको आपको वन थर्ड लैंग्वेज में लिख, मतलब वर्ड्स में लिखना होता है, जैसे टू सेवेंटी सिक्स था तो आपको लगभग लगभग नाइन्टी वर्ड्स में लिखना था, नाइन्टी हंड्रेड वर्ड्स में। तो जैसे कि मैंने लिखा था कि nervousness and over confident good और बैड, आपको खुद से एक टाइटल सोचना होता है उस प्रेसी को पढ़ के, तो मैंने यही लिखा था, ठीक है। फिर the author has discussed about nervousness and over confidence, the author has said, मतलब कि जो जब मैंने एग्ज़ाम दिया था ना तो मेरे हॉल में ना घड़ी नहीं था, तो मैं मुझे टाइम का पता नहीं चलता, मैं बार बार सर से पूछ रहा था तो मुझे टाइम बता रहे थे, तो मैं भी कितना बार बार पूछता, तो वो भी इरीटेट हो रहे थे, इसलिए मतलब कि लास्ट में वो बोलते हैं लास्ट टेन मिनट्स लेफ्ट, तो मेरा दिमाग ही घूम गया, फिर मैंने एकदम स्पीड में पूरा लिखना स्टार्ट कर दिया था।
तो इसलिए अगर आपके हॉल में घड़ी ना हो ना तो आप रिक्वेस्ट कीजिए कि आप एक घड़ी लगवा दीजिए ताकि वो टाइम का पता चलते रहे, ठीक है। The author has said that nervousness is good because it creates good impression on audience. It creates an impression on audience that presenters is a common man and nervousness is a common reaction and presenter cares about them. But if you are overconfident, मुझे यहाँ पर पैराग्राफ चेंज करना था लेकिन मैंने प्रेसी पढ़ के नहीं किया था, इसलिए मुझे पता नहीं था कि प्रेसी में पैराग्राफ चेंज होता है कि नहीं होता है। इसलिए आप हर एक चीज़ का है ना एक आइडिया ले लीजिएगा कि प्रेसी कैसे लिखते हैं, एडिटर को लेटर कैसे लिखते हैं, हर एक चीज़ का आइडिया ले लीजिएगा, लेटर को इग्नोर मत कीजिएगा, ठीक है। But if you are overconfident, then it gives a bad impression on audience because audience then thought that presenter did not care about the audience and we was, he was giving presentation solely for own benefit. No audience likes to be treated like that and they soon started to react badly. Started यहाँ नहीं होता शायद, they soon started to react badly to presenter, ठीक है। तो मुझे 35 मार्क्स ऐसे मिला था, इसलिए मुझे 34 35 इसी के अराउंड मुझे प्रेसी भी मिलना था, इसलिए मुझे इसमें 35 मिला तो ओवरऑल मेरा 70 मार्क्स बन गया। ये लास्ट का पेज मेरा छूट गया था। तो दोस्तों बेसिकली मेरा जो एक्सपीरियंस था मैंने आपसे शेयर कर दिया। अगर आपको वीडियो ज़रा भी थोड़ा हेल्पफुल लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपके सब्सक्राइब करने से मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं और आपके लिए कुछ हेल्पफुल वीडियोस ला सकूँ अपने एक्सपीरियंस के बिहाफ पे। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you दोस्तों।